Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे numbers ऑफ नाउन्स को। इससे पहले की वीडियो में हमने नाउन को और उसके टाइप्स को डिटेल में समझ लिया था। आई होप आपने उस वीडियो को देख लिया होगा। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप सबसे पहले नाउन वाली वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिससे कि आपको numbers ऑफ नाउन्स अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। क्योंकि ये जो सीरीज चलाई जा रही है जिसमें हम एक महीने में पूरी english grammar को कवर करने वाले हैं। और हमने सबसे पहले आर्टिकल को समझा, उसके बाद हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच का पहला जो हमारा पार्ट है यानी कि नाउन है, उसको अब हम समझ रहे हैं। नाउन के बाद अब इसके numbers को समझेंगे। तो बच्चों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करना, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। numbers ऑफ नाउन क्या होते हैं? देखो, numbers टू टाइप्स के होते हैं, singular number, plural number. Singular number जिसका मतलब होता है एकवचन, और Plural Number का मतलब होता है बहुवचन। अब जानते हैं कि Singular नंबर और Plural Number की डेफिनेशन क्या होती है। देखो बच्चों, a noun that denotes one creature or thing is called singular number. अब जिस नाउन से किसी एक व्यक्ति या किसी एक वस्तु का बोध हो, हम उसे Singular नंबर कहते हैं। ये जो singular वर्ड है ये इंग्लिश के सिंगल से बना है। किससे बना है बच्चों? सिंगल से। और सिंगल मतलब होता है कोई एक, ठीक है। देखो नाउन क्या होता है ये तो आपने बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में समझ लिया है। तो बच्चों, जिस नाउन से किसी एक क्रिएचर या किसी एक थिंग के बारे में बताया जाए उसको हम कहते हैं Singular नंबर। जैसे कि बुक है, अगर हम बुक बोल रहे हैं तो यानी कि हम एक पुस्तक के बारे में जिक्र कर रहे हैं, किसी एक किताब का जिक्र कर रहे हैं। कार यानी कि एक car, pen, bed, cat, chair, इस तरह के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं एटसेट्रा, ठीक है। तो यानी कि Singular नंबर किसी एक सिंगल चीज को डिनोट करता है, किसी एक सिंगल चीज के बारे में बताने के लिए यूज करते हैं। अब बात करते हैं plural number. Plural number, a noun that denotes more than one creature or thing is called plural number. जिस नाउन से एक से ज्यादा, एक से ज्यादा व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध हो उसको हम कहते हैं Plural Number. जैसे कि बुक्स है यानी कि पुस्तकें, cars, pens, beds, cats, chairs, कुर्सियां, तो ये हमारे सभी Plural Number कहलाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम सीखते हैं rules for changing singular to plural, यानी कि Singular नंबर को Plural Number में चेंज करने के कुछ नियम होते हैं। बच्चों, सभी में एस लगाकर Singular को प्लूरल में चेंज नहीं किया जाता है, सबके अलग-अलग रूल्स होते हैं जो आज मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कराने वाला हूं। दोबारा से आपको कभी इन numbers में कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी।
तो स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट रूल है add E S to nouns that end in C H, S H, O, double S, X and Z to get their plural forms. यानी कि नाउन्स के लास्ट में अगर S, double S, C H, S H, X, O या जेड आया हो तो उसको प्लूरल में चेंज करने के लिए हमें उस नाउन के लास्ट में ई एस ऐड करना है। तो सिंपली हमें यहाँ पे ई एस को ऐड करके Singular noun को Plural Noun में चेंज करना है। तो चलिए इसके कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि बस। अब बस में देखिए लास्ट में एस आया हुआ है, तो इसको प्लूरल में चेंज करेंगे तो क्या बनेगा, बसेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बसेज। अब ऐसी क्लास, क्लास में डबल एस आया है, क्या आया है यहाँ पे, क्लास में डबल एस आया है, तो इसको क्लासेस कर देंगे, ई एस ऐड कर देंगे। मैंगो, लास्ट में ओ आया है तो ई एस लगाकर इसको बनाएंगे मैंगोज। टमेटो, टमेटोज, ई एस लग जाएगा। बेच, लास्ट में सी एच आया है तो इसको प्लूरल में चेंज करने के लिए हम ई एस ऐड करेंगे, बैचेस। बॉक्स, सिंगल एक्स है, ई एस लगाकर इसको बॉक्सेस करेंगे। वॉच, सी एच है यानी कि एक घड़ी, वॉचेस घड़ियां। Dish, dishes. Hero, heroes. Mosquito, mosquitoes. Coach, coaches. Tax, taxes. तो इन सभी में आपने देखा कि हमने नाउन के लास्ट में ई एड को ऐड करके Singular noun को Plural Noun में चेंज कर लिया। अच्छा, ई एस ही क्यों लगाया, एस क्यों नहीं लगाया, इसके पीछे का रीजन भी जान लीजिए। देखो जैसे कि ये एक बस लिखा हुआ है, अब अगर इसमें सिंगल आप बस एक एस लगाएंगे तो भी इसको बस ही पढ़ा जाएगा, इसका साउंड चेंज नहीं होगा। अब पता कैसे चलेगा कि आप Singular के बारे में बात करेंगे प्लूरल के, इसलिए इसमें हम ई एस ऐड करते हैं, बस का बसेज प्लूरल होता है, ठीक है, इसीलिए ई एस लगाकर इनके साउंड को बदला जाता है, जिससे कि ये डिफरेंट समझ में आ सके कि हम Singular noun के बारे में बात कर रहे हैं या फिर हम Plural Noun के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा रूल नंबर फर्स्ट था कि अगर किसी नाउन के लास्ट में S, C H, S H, O, double S, X या जेड आए तो उसको प्लूरल में चेंज करने के लिए हम ई एस लगाते हैं। अब इसके कुछ एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन यानी कि अपवाद है जिनमें कोई नियम लागू नहीं होता, जैसे कि मोनार्च, मोनार्च का मोनार्च हो जाएगा, इसमें सिर्फ सिंगल एस लगेगा। स्टोमक, इसमें सिंगल एस लगेगा, हालांकि लास्ट में सी एच आ रहा है लेकिन यहाँ पे ई एस नहीं लगेगा, ये एक्सेप्शन है, अलग से मेंशन कर लीजिए। चलिए अब बढ़ते हैं सेकंड नंबर के रूल की तरफ। Rule number second, the noun that end in a consonant followed by Y change into plural form by changing the Y to I and then adding E S. Way noun जो वाई पर एंड होते हैं, यानी कि किसी नाउन के लास्ट में वाई आए और उससे बिफोर कोई कंसोनेंट आए, अब बच्चों कंसोनेंट क्या होते हैं ये आप अच्छे तरीके से समझते हैं, क्योंकि इंग्लिश में जो टोटल 26 लेटर्स होते हैं, 5 वाउल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, बाकी के रिमेनिंग जो 21 लेटर्स होते हैं वे हमारे सभी कंसोनेंट्स कहलाते हैं। तो वाई से बिफोर अगर कोई कंसोनेंट आता है, यानी कि ए ई आई ओ यू को छोड़कर, तो उसको प्लूरल में चेंज करने के लिए वाई को हम आई में रिप्लेस करके ई एस लगाते हैं, यानी कि आई एस लगेगा। क्या लगेगा? आई ई एस लगाकर हम उस Singular को Plural Noun में चेंज करेंगे। लेकिन कंडीशन क्या है कि नाउन के लास्ट में वाई आना चाहिए और उस वाई से पहले कोई कंसोनेंट आना चाहिए। चलो इसके कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि सिटी। अब सिटी में लास्ट में वाई है और वाई से पहले आप देखिए टी, टी एक कंसोनेंट है, तो अब हम इसमें वाई को हटाकर आई एस लगाएंगे तो सिटीज हो जाएगा। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, आपको क्लियर दिखेगा। ये देखो सिटी का प्लूरल क्या हुआ? सिटीज। स्टोरी लास्ट में वाई है, वाई से पहले आर कंसोनेंट है तो स्टोरीज, वाई हट के आई एस लग गया। कहानी, कहानियां, लेडी, लेडीज हो जाएगा। लेडी का क्या होगा बच्चों? लेडीज। कंट्री एक देश, कंट्रीज। आर्मी सेना, आर्मीज सेनाएं। फैमिली, वाई से पहले एल कंसोनेंट है तो इस एल के बाद वाई है तो वाई को हटाकर आई एस लगाएंगे। फैमिलीज, कंपनीज, पेनीज, बेबीज। इन सभी में आपने देखा कि लास्ट में वाई आया है, सभी Singular Noun के लास्ट में वाई है, तो उसको प्लूरल में चेंज करने के लिए वाई को आई से रिप्लेस करके ई एस लगा दिया हमने, तो ये बन गया हमारा प्लूरल। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं रूल नंबर थर्ड की तरफ। तो रूल नंबर हमारा थर्ड है, The nouns that end in a vowels followed by y change into plural forms simply by adding of s. मतलब कि जो नाउन किसी y पर एंड हो और उससे पहले अगर कोई वाउल आए, क्या आए? वाउल। वाउल यानी कि ए, ई, आई, ओ या यू, इनमें से कोई भी लेटर अगर y से पहले आता है तो हम उसमें सिंपली s लगाकर उसको प्लूरल में चेंज करेंगे। यानी कि इससे पहले वाला जो रूल था उसका जस्ट अपोजिट है, इसमें हमें सिर्फ एस लगाना है। बॉय, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ये लिखा हुआ है बॉय। अब बॉय में देखिए वाई से पहले ओ है जो कि वाउल है तो एस लगा देंगे, बॉयज हो जाएगा। टॉय, टॉयज, डे, वाई से पहले ए है जो कि वाउल है तो डेज हो जाएगा। वे, वेज, रे, रेज, मंकी, मंकीज हो जाएगा। की, कीज, वैली, वैलीज। तो इन सभी में आपने ये देखा कि लास्ट में वाई है और इस वाई से पहले कोई वाउल है तो इस वाई को हमने हटाया नहीं है, डायरेक्टली एस लगाया है जिससे प्लूरल बन गया। अब देखते हैं रूल नंबर 4। रूल नंबर 4 है the nouns that end if in F और F E we replace the F और F E with V S. इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं पहले, है ना।
तो बच्चों जो नाउन एफ या एफ ई पर एंड होते हैं तो उसको प्लूरल में चेंज करने के लिए एफ या एफ ई को हटाकर वी ई एस लगाएंगे। क्या लगाएंगे बच्चों? वी ई एस लगाकर हम उसको प्लूरल में चेंज करेंगे, वो सभी नाउन जो एफ या एफ ई पर एंड होते हैं। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि नाइफ मतलब एक चाकू, लास्ट में एफ ई आया हुआ है तो ये एफ ई हटेगा, वी ई एस लगेगा। Knives, wife, wives, leaf, last में एफ है तो इस एफ को हटाकर वी ई एस लगाएंगे। लीव्स, थीफ, लाइफ्स, इन सभी में हमने वी एस लगाकर प्लूरल बनाया। चलिए आते हैं रूल नंबर फाइव की। A few words do not follow the rule. कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें ये रूल फॉलो नहीं होता, मतलब कि एफ वाला, जिसमें डायरेक्टली एस लगता है, जैसे कि roof, chef, cliff, chief, proof, इनमें डायरेक्टली एस लगेगा, इसमें वी एस नहीं लगेगा। इनको अलग से मेंशन कर लीजिएगा, ये एक्सेप्शन है, ठीक है। इनमें डायरेक्टली एस लगाकर इनको प्लूरल बनाते हैं। अब देखते हैं रूल नंबर सिक्स को। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट रूल है the nouns that end in double vowels change into plural form by adding S. वह सभी नाउन्स जिनके लास्ट में डबल वाउल्स आए तो उसको सिंपली एस का यूज करके हम प्लूरल में चेंज करते हैं, यानी कि सिंपली हमें एस ऐड करके उसको प्लूरल बनाना है। मतलब डबल वाउल्स मतलब कि डबल ई आए या डबल ओ आए या आई और ई एक साथ आ जाए, तो ऐसे सभी नाउन्स जिनके लास्ट में डबल वाउल्स आना चाहिए, ठीक है। तो हम इसको प्लूरल में चेंज करने के लिए सिंपली एस लगाएंगे, जैसे ट्री, ट्रीज। अब देखो डबल ई यानी डबल वाउल से तो सिंपली एस लग गया, तो ये बन गया क्या हमारा ट्रीज हो गया, ट्री का ट्रीज। और रेडियो, आई और ओ दोनों वाउल से तो radios, video, videos, bamboo, bamboos, cuckoo, cuckoos, bee, bees, zoo, zoo. इन सभी में एस लगाकर हमने इसको प्लूरल में चेंज कर लिया, क्योंकि इन सभी नाउन्स के लास्ट में डबल वाउल्स आ रहे थे। रूल नंबर सेवन है some nouns have the same form in singular and plural. कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनको Singular और प्लूरल में सेम लिखा जाता है, उसमें हम किसी भी एस, एस या I S किसी भी एक्स्ट्रा वर्ड का यूज नहीं करते हैं। शीप Singular लिखें या प्लूरल लिखें, इसको शीप ही लिखा जाएगा। हेयर, हेयर का प्लूरल हेयर्स नहीं होता है, हेयर ही होता है, जिसका मतलब बाल होता है। डियर, डियर, फिश, फिश ही होता है, सेम काइंड की फिश को बताने के लिए फिश का यूज करेंगे। अगर फिश को कलर में या साइज में डिफरेंट बताने के लिए हम ये लगा सकते हैं, फिशेस कर सकते हैं, अदरवाइज फिश का प्लूरल फिश ही होता है, ठीक है। तो ये जो नाउन है इनको सेम लिखा जाता है। तो बच्चों आइए आते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। A few singular nouns form their plural by changing the inside vowels और वाउल्स। तो देखो कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनके बीच के वाउल्स को चेंज करके हम उसको प्लूरल में चेंज करते हैं, यानी कि स्पेलिंग चेंज हो जाती है, बस स्पेलिंग चेंज हो जाती है। इसको हम जूम करते हैं, जैसे कि मैन, एम ई एन मैन कर देंगे। अगर ए लिखा है तो ये Singular है और ई लिखा है तो ये प्लूरल हो गया है। मैन का मैन होता है। अब जिनको रूल नहीं पता है तो वो क्या करते हैं पता है, वो एम एन मैन लिख के एस लगा देते हैं, जो कि रॉन्ग है। बच्चों english grammar नियमों का नाम है। इंग्लिश का सही नॉलेज होने के लिए आपको रूल्स को लर्न करना होगा। एम एन मैन Singular व्यक्ति है और M E N man plural है। वुमेन इसको पढ़ा जाता है विमेन, विमेन, ई लगेगा तो ये प्लूरल चेंज हो जाएगा। वुमेन एक महिला, विमेन एक से ज्यादा महिला है। टूथ एक दांत के लिए, इसमें डबल ई लगा देंगे तो ये टीथ बन जाएगा, इसका प्लूरल हो जाएगा। फुट एक पांव, फीट प्लूरल हो जाएगा। चाइल्ड का प्लूरल चिल्ड्रन होता है। ज्यादातर मैंने एक बात नोटिस करी है कि स्टूडेंट पर करते क्या है, चिल्ड्रन में एस लगा के इसको रॉन्ग कर लेते हैं। जब चाइल्ड Singular है तो इसमें एस लगाने की जरूरत ही नहीं है। चिल्ड्रन खुद प्लूरल वर्ड है, तो चाइल्ड का चिल्ड्रन। पर्सन का प्लूरल बच्चे पीपल होता है, पीपल में एस नहीं लगाते हैं। ऑक्स का ऑक्सन होता है, लूज का लाइस होता है, गूज का गीज होता है। इस तरीके से इनमें स्पेलिंग को चेंज करके प्लूरल बनाते हैं। अब रूल नंबर 9 है, इसको देखते हैं। To change singular to plural noun we generally add S. S का यूज करके हम कॉमनली Singular को प्लूरल में चेंज करते हैं। जहां पर कोई रूल नहीं लगता है तो वहां पर सिर्फ एस लगता है। बुक का बुक्स हो जाएगा, पेन का पेन्स, गर्ल्स का गर्ल्स, एनिमल का एनिमल्स, बॉल में balls, computer computer, dogs dogs हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कोई नियम काम नहीं करता, वहां पे सिंपली एस का यूज करके हम Singular को प्लूरल में चेंज करते हैं। आते हैं रूल नंबर 10 की तरफ। If a noun consist of several words compound noun, the S is added to the noun main word. ठीक है, तो देखो भाई, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो कि कंपाउंड नाउन कहलाते हैं, यानी कि एक से ज्यादा वर्ड को मिलाकर एक वर्ड बनता है, नाउन बनता है, तो उसमें सिर्फ एस लगाते हैं, वो भी मेन वर्ड के लास्ट में, तो ही उसको प्लूरल में चेंज करते हैं। जैसे कि सन इन लॉ में मेन वर्ड क्या है, सन है, तो सन्स इन लॉ हो जाएगा। इसका जूम कर लेते हैं। फादर इन लॉ में मेन वर्ड फादर है तो फादर्स हो जाएगा। फुटबॉल मेन वर्ड बॉल है, footballs. Bedroom main word room है तो foot bedrooms. Step mother step mothers हो जाएगा। स्टेप लगा के जो भी अगर वर्ड होते हैं, step father, mother, sister, brother, तो इन सभी में जो मेन वर्ड है उसके लास्ट में एस लगा के इसको प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट रूल 11 नंबर का, some nouns are used only in the form of plural, they are not made singular. कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनको प्लूरल फॉर्म में लिखा जाता है, जिनको Singular नहीं लिखा जाता है, जो पेयर में आते हैं, जैसे कि पैंट्स, अब पैंट, सीजर्स ये पेयर में होते हैं, spectacles, trousers, caps, goods, saving, जितने भी वर्ड आपको यहाँ पे दिख रहे हैं इनको प्लूरल में ही लिखा जाता है। ग्लासेस, कस्टम्स, बेलोज, टंग्स, तो इन सभी को प्लूरल फॉर्म में लिखा जाता है। 12 नंबर का रूल है, some nouns are used only in the form of singular. कुछ नाउन को Singular फॉर्म में लिखा जाता है, उनका प्लूरल नहीं बनाया जाता है। जैसे पोएट्री, पोइट्री Singular noun में है। Scenery, jewellery, dust, rubbish, music, hair, cloth, news. News काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन आते हैं। वर्ड है न्यूज, न्यूज प्लूरल नहीं है, न्यूज Singular वर्ड है। नॉलेज, वाटर, बैगेज, क्रॉकरी, ये सभी हमारे Singular noun में ही लिखे जाते हैं, इनको प्लूरल में नहीं लिखा जाता है। ठीक है बच्चों, तो आज की इस वीडियो में हमने Singular नंबर और Plural Number को बहुत अच्छे तरीके से समझा कि जो नाउन्स होते हैं वो Singular noun होता है या Plural Noun होता है। तो Singular noun को Plural Noun में चेंज करने के जितने भी रूल्स हैं वो सभी रूल्स हमने आपको यहाँ पे बता दिए। अब आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब, अब जल्दी हम नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे प्रोनाउन का। तो ये हमारा नेक्स्ट पार्ट जो है वो प्रोनाउन का है, हम नेक्स्ट पार्ट में प्रोनाउन को समझेंगे। तो स्टूडेंट्स आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये जो सीरीज चलाई जा रही है आपके ही लिए सीरीज चलाई जा रही है। एक महीने का कोर्स है, एक महीने में हम इस पूरी ग्रामर को कंप्लीट कर लेंगे जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका आपको कोई चार्ज नहीं देना है, एक रुपया भी आपको पे नहीं करना है, और घर बैठे आपको अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करना है, english grammar को आपको डिटेल में समझना है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियोस हमारी कैसी लग रही है कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching.